हेलो स्टूडेंट, मैं फिर से आप लोग का स्वागत करता हूँ Allen Guide चैनल में। तो आज मैं आपको क्लास नाइन का वेस्ट बंगाल बोर्ड का 3.2 चैप्टर बताने वाला हूँ। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने 3.1 चैप्टर कंप्लीट किया था। तो चलिए 3.2 चैप्टर स्टार्ट करते हैं। एक नंबर क्वेश्चन में दिया, देखिए, निम्नलिखित बिंदुओं को Graph कागज पर अंकित करें और बताएं कि ये कहाँ अक्ष पर, कहाँ अक्ष पर या किसी पाद में स्थित है। पाद यानी कि क्वाड्रेंट होता है। अंग्रेजी में क्या लिखा है वो भी पढ़ लेते हैं। अंग्रेजी में लिखा है, I plot the following point on graph paper and write the position on the axis और इन क्वाड्रेंट। तो हमारा कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, एक नंबर दो नंबर करके टोटल एट पॉइंट्स दिए हुए हैं। टोटल एट पॉइंट्स के बारे में बोल रहा है कि ये कौन से आ, कहाँ पे वेरी करते हैं, कहाँ लाई करते हैं, वो हमें बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पहले इसके पहले हमें क्या करना होगा कि Graph पेपर ले लेना होगा। तो चलिए Graph पेपर मैंने ले लिया है। तो चलिए Graph पेपर जब ले लिया तो थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो हमने देखिए Graph पेपर ले लिया है। तो सबसे पहले देखिए हम इसको क्या करते हैं, एक्स और वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लेते हैं। एक्स और वाई एक्सिस को ड्रॉ करते हैं। चलिए देखिए, देखिए तो हमने वाई एक्सिस सबसे पहले ड्रॉ करते हैं। चलिए ये हमारा वाई एक्सिस है, ठीक है, और ये हमारा एक्स एक्सिस। आप लोग कभी भी ड्रॉ करिएगा तो मिडिल में करिएगा। मिडिल में करने से क्या है, क्योंकि आपको एक पेज में एक ही Graph बनाना होता है। उसी तरह से जितने भी पेज मिलेंगे आप अलग अलग Graph बनाइएगा। फिलहाल मैंने इसको छोटा इसलिए बनाया है क्योंकि हमारे पास आ, इसी में हम और भी सम्स करेंगे, लेकिन आपको एक पेज में सिर्फ एक ही बनाना है। और मैं फिर बता रहा हूँ कि जो Graph का लाइन है उसे कभी भी मिस मत करिएगा। ये हमारा ओरिजिन हो जाएगा, सबको पता है। ये हमारा वाई है, वाई एक्सिस, ये हमारा वाई डैश एक्सिस, ये हमारा एक्स एक्सिस और ये हमारा एक्स डैश एक्सिस। ओके, अब देखिए पहला क्या पॉइंट दिया है, थ्री कॉमा ज़ीरो दिया है। तो थ्री कॉमा ज़ीरो दिया है तो आप देखिए थ्री कॉमा ज़ीरो कहाँ होगा, सबको पता है कि ये जो पॉइंट है ये प्लस प्लस का है। तो थ्री कॉमा ज़ीरो यानी कि थ्री पहले हमें काउंट करना होगा। तो देखिए एक दो तीन, ये आ गया जीरो, यानी कि इसी जगह पे ये पॉइंट हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, on the positive x axis. हमारे यहाँ पे लिखेंगे धनात्मक एक्स अक्ष पर, ठीक है, धना धनात्मक तरफ एक्स अक्ष पर, इसका हिंदी में उत्तर हो गया। दो नंबर जो क्वेश्चन है देखिए जीरो कोमा एट है, तो जीरो यानी कि एक्स यानी कि जीरो, हमारा एट यानी कि प्लस में है, तो ऊपर की ओर जाएंगे हम। तो यहाँ देखिए यहाँ पे हमारा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये हमारा ये हमारा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो कॉमा एट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हमारा minus five comma zero, minus five यानी कि वाई एक्स हमारा माइनस में है, तो इधर में हमारा माइनस का एक्स का, तो यहाँ पे फाइव यानी कि हमारा देखिए एक दो तीन चार ये पाँच, ये पाँच हो गया हमारा। और क्या है माइनस फाइव कॉमा जीरो यानी कि ये भी हमारा ऋणात्मक एक्स अक्ष पर इसका उत्तर हो जाएगा। क्या कितना नंबर क्या लिखे हैं इसमें, माइनस फाइव कॉमा जीरो, तो हम लिख लेते हैं इसको माइनस फाइव कॉमा जीरो। ये हमारा हो गया है कितना था, थ्री कॉमा जीरो था। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया है यहाँ पे, zero comma minus six, zero comma minus six यानी कि जीरो ये हो गया, माइनस सिक्स यानी कि वाई नीचे की तरफ माइनस होगा, तो हमारे देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है, ये हमारा हो गया zero comma minus six, zero comma minus six, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया, six comma four, six comma four यानी कि यहाँ पे देखिए हमारा थ्री है, फोर फाइव सिक्स, ठीक है, ये एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स हो गया। और क्या सिक्स कॉमा फोर है, फोर यानी कि ऊपर की ओर जाएगा, एक एक दो तीन और ये चार, ठीक है, तो ये हमारा पॉइंट हो गया सिक्स कॉमा फोर, ठीक है। इसको क्या लिखेंगे हम, ये जो हमारा पॉइंट है कि कहाँ पे है, हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, ये लिख दीजिएगा आप लोग कि हमारा जो पॉइंट पड़ा है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पड़ा है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया है, देखिए नेक्स्ट पॉइंट है माइनस सेवन कॉमा फोर ना, माइनस सेवन यानी कि इधर को जाएंगे हम एक्स, तो यहाँ पे हमारा पाँच हुआ था तो छः, ये पाँच नंबर पाँच था, ये छः और सात, ठीक है, छः और सात, पाँच कॉमा सात कॉमा चार, चार यानी कि ऊपर की ओर जाएगा, एक दो तीन और ये चार, ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा कितना लिखा है, minus seven comma four, minus seven comma four. इसको हम क्या लिखेंगे, सेकेंड क्वाड्रेंट यानी कि द्वितीय पाद में, ठीक है। नेक्स्ट जो है सात नंबर देखिए nine comma minus nine, nine यानी कि प्लस में, ये देखिए नाइन, ये हमारा टेन है तो इसका ये नाइन हो गया यहाँ पे, और नाइन कॉमा माइनस नाइन यानी कि ये भी हमारा ये माइनस नाइन हो गया यानी कि नीचे की ओर, तो ये हमारा क्या हो जाएगा नाइन कॉमा माइनस नाइन यानी कि ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में हो गया यानी कि चतुर्थ पाद में। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, माइनस फोर माइनस फाइव, तो माइनस फोर देखिए यहाँ पे ये हमारा माइनस फाइव तो ये हमारा फोर हो गया, ठीक है, minus four comma minus five, minus five count कर लेते हैं, चलिए एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है।
तो ये हमारा बिंदु हो गया, इसको हम राउंड कर देते हैं और ये कितना minus four comma minus five, ठीक है, ये हमारा Graph में हो गया। ओके, अब चलिए ये हमारा एक नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। दो नंबर क्वेश्चन में क्या दिया है देख लेते हैं। On the graph paper let us draw X O X dash and Y O Y dash the two perpendicular axes and plot any five point lying on the third quadrant. तो इसमें बोल रहा है कि हमें कोई सा भी पाँच पॉइंट हमें दिखाना है जो कि हमारा फोर्थ फिफ्थ फोर्थ क्वाड्रेंट में हो। क्या बोल रहा है? थर्ड क्वाड्रेंट में, सॉरी क्या बोल रहा है? थर्ड क्वाड्रेंट में perpendicular axis and plot any five points lying in the third quadrant. Third quadrant में हमारा लाई करे, ऐसा हमें पॉइंट शो करना है, ठीक है। तो चलिए शो करते हैं। तो चलिए क्या करते हैं, देखिए क्वेश्चन क्या था, Graph कागज पर एक्स ओ एक्स डैश और वाई ओ वाई डैश का पर परस्पर लंब खींच करके इन्हीं पांच बिंदुओं को अंकित किसमें करना है, तृतीय पाद यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में हमें शो करना है। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, चलिए मिडिल में ले लेते हैं इसको। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको लाइन खींच लेते हैं, यानी कि एक्स वाई एक्सिस बना लेते हैं। सबसे पहले देख लीजिए मैंने कितना मेहनत करना पड़ रहा है एक सीधा लाइन खींचने के लिए, क्योंकि लाइन से बाहर ना हो जाए इसलिए। आप भी ऐसे ही करना कि आपका भी लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए, जो भी Graph का लाइन है ना उससे बाहर नहीं जाए। अब ये हमारा हो गया वाई एक्सिस। अब एक्स एक्सिस को भी खींच लेते हैं। चलिए तो एक्स एक्सिस ये देखिए खींच रहा हूँ मैं, ये हमारा एक्स एक्सिस, ठीक है, ये X O X dash Y O Y dash, ठीक है, हमने खींच लिया है। दो नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सबसे पहला पॉइंट है minus two comma minus two, minus two comma minus two, यानी कि हमारा देखिए ये हमें इस इस वाले में लिखना है ना, तो इसको हम हटा देते हैं, जीरो जो ओरिजिन को हम दूसरे साइड लिख लेते हैं, क्योंकि हमें सारा पॉइंट जो है थर्ड क्वाड्रेंट में शो करना है, तो ये हमारा ओरिजिन हो गया, यहाँ पे हम लिख देते हैं, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे हमारा सबसे पहला पॉइंट क्या है, minus two comma minus two, यानी कि देखिए एक दो, ये माइनस हो गया, माइनस टू यानी कि एक और ये दो, ये हमारा minus two comma minus two है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया है, minus two comma minus four, minus two comma minus four, मतलब हम अपने हिसाब से इसको क्रिएट कर रहे हैं कि आपको कोई सा भी पॉइंट ले सकते हैं। फिलहाल मैं आपको अपने हिसाब से बोला हूँ। यहाँ पे देखिए हमने पहला हमने ले लिया minus two comma minus two, अब दूसरा पॉइंट क्या ले लेते हैं, minus two comma minus four ले लेते हैं। चलिए तो यहाँ पे देखिए एक दो ये हो गया माइनस फोर यानी कि दो, ये तीन और ये चार हो गया, ठीक है। तो ये हो गया minus two comma minus four, यानी कि जो भी हमारा वैल्यू रहेगा वो माइनस में हो, ठीक है। तो वो हमारा दोनों ही वाई एक्स का भी वैल्यू वाई में और माइनस में और वाई का भी वैल्यू माइनस में होना चाहिए। तो हम क्या ले लेते हैं, चलिए ten comma minus ten comma ये माइनस टेन हो गया, सॉरी यहाँ पे बिंदी नहीं देना है, ये देखिए माइनस टेन हो गया, ये हमारा वाई एक्स से थोड़ा सा मिट गया। देखिए हमारा ये को क्या हो गया, माइनस टेन और ये ten, minus ten comma minus ten, यहाँ पे हमने लिख लिया minus ten comma minus ten. दूसरा एक और पॉइंट ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, चलिए eight minus eight comma two, तो ये देखिए माइनस एट यानी कि ये हो गया और टू यानी कि एक और ये दो, ये पॉइंट हो गया। तो हम इसको लिख लेते हैं minus eight comma minus two. अब देखिए हमें क्या लिखना है, कितना पॉइंट हो गया, चार पॉइंट हो गया। और एक पॉइंट ले लेते हैं, चलिए तब यहाँ पे हमने सिक्स ले लेते हैं, six comma five, minus six comma minus five. तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, पाँच ले लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। और भी पॉइंट संभव है इसमें, आप कितना भी पॉइंट ले सकते हैं। तो हमने बस minus six comma minus five लिया है, ठीक है। आप कुछ भी ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्लियर है। तो यही हमारा अब आंसर हो गया। और भी इसमें पॉइंट लिया जा सकता है, मतलब बहुत सारे पॉइंट्स लिए जा सकते हैं अभी भी। ये हो गया, क्लियर हो गया। चलिए तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया, अगर आपको इसका पीडीएफ भी चाहिए तो आप लोग हमें Telegram पे ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको ज़रूरत होगा पीडीएफ का तो आप लोग हमें बताइएगा, हम आपको प्रोवाइड कर देंगे इसका पीडीएफ। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, तीन नंबर, कथनों को सरल संगत समीकरण के रूप में प्रकाशित करें। तो हमें इसमें साइमल्टेनियस लीनियर से इक्वेशन में हमें शो करना है, इसको दिखाना है। तो चलिए चलते हैं, अंग्रेजी में क्या लिख, लिखा है वो भी पढ़ लेते हैं। दिया है let us express the following statement to simultaneous linear equations. पाँच छः क्वेश्चन, चार क्वेश्चंस दिए हैं यहाँ पे, चारों क्वेश्चन को हमें इक्वेशन बनाना है एक्स और वाई में। तो चलिए बना लेते हैं, तो इसके लिए Graph पेपर की ज़रूरत नहीं है, हम लोग बोर्ड पे बनाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है तीन नंबर का, एक नंबर कि the total price of three exercise copies and two pens is rupees fifty five, ठीक है, and the total price of four exercise copies and pen three pen is seventy five. तो बड़ा ही आसान है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले क्या बोल रहा है कि the total price of three exercise, मतलब थ्री एक्सरसाइज कॉपीज़ है और दो पेन है जिनका टोटल कुल प्राइस है पचपन रुपया, तथा दूसरा एक इक्वेशन जो बनाना है उसमें क्या दिया है, and total price of four exercise, चार एक्सरसाइज बुक और तीन पेन का दाम है पचहत्तर रुपये। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, लेट माना the price of exercise copies be x, ठीक है। उसी तरह से क्या करेंगे, and the price of pen, pen be B Y, okay. Hindi वालों के लिए क्या लिखना पड़ेगा देखिए मैं बताता हूँ आपको। आप लोग लीजिए, माना एक अभ्यास पुस्तिका का दाम एक्स रुपया है तथा आ, एक पेन का दाम वाई रुपया है। तब हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा देखिए, क्या बोला था, तीन अभ्यास अभ्यास पुस्तिका और दो पेन का कीमत जो है वो पचपन रुपया था। तो हम क्या लिखेंगे देखिए, तीन अभ्यास, एक, एक अभ्यास पुस्तिका का दाम एक्स है तो तीन अभ्यास का कितना हो जाएगा, तो थ्री एक्स प्लस कितना ये, ये पेन कितना है, दो पेन, तो यहाँ पे टू वाई हो जाएगा, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पे फिफ्टी फाइव, ठीक है। नेक्स्ट ये एक नंबर इक्वेशन बन गया हमारा। दो नंबर इक्वेशन क्या होगा देखिए, चार अभ्यास पुस्तिका और तीन पेनों का दाम, चार अभ्यास पुस्तिका मतलब फोर एक्स प्लस तीन पेनों का दाम मतलब three y is equal to कितना दिया सेवेंटी फाइव, यही हमारा उत्तर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया देख लेते हैं। दो नंबर क्वेश्चन, दो नंबर में दिया है दो संख्याओं का योगफल अस्सी है और इन संख्याओं के वियोगफल का तीन गुना बड़ी संख्या से बीस अधिक है। तो जो बड़ी संख्या उससे बीस अधिक है। तो इंग्लिश में क्या दिया वो भी पढ़ लेते हैं। इंग्लिश में दिया है sum of two numbers is eighty and the thrice of the different of those two number is twenty more than the largest number. मतलब लार्जेस्ट नंबर बीस का लार्जेस्ट, बीस, लार्जेस्ट नंबर्स का बीस ज़्यादा है, यानी कि टोटल अगर करते हैं तो बीस प्लस लार्जेस्ट नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बोला, difference of the those two numbers, क्या बोला, थ्राइस ऑफ द, तीन गुना जब दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो बीस के साथ अगर पहला वाला लार्जर नंबर को जोड़ते हैं तो उसके बराबर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे हम क्या इसका इक्वेशन लिखेंगे देखिए, तो यहाँ पे भी हम मान लेंगे let the first number be x and second number be y. लिख लीजिए पहली संख्या x तथा दूसरी संख्या y है, तो हल में क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में सॉल्यूशन लिखने की जरूरत नहीं है और ऑलरेडी हमारा सॉल्यूशन स्टार्ट है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, पहला क्या बोला था, दोनों का योगफल अस्सी है तो x plus y equal to eighty. दूसरा क्या दिया है, दोनों के डिफरेंस का तीन गुना, तो हमने x को बड़ा ही लेते हैं, बड़ा ही ले ले लेते हैं, तो x माइनस वाई का तीन गुना, three into x minus y बराबर कितना है, बीस का अधिक है, बड़े वाले से बीस अधिक है, यानी कि हम जोड़ देंगे तब ये बराबर हो गया, यही हो गया, यही हमारा अब उत्तर हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया वो भी पढ़ लेते हैं, तीन का तीन नंबर में। अगर आपको इसका पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमें Telegram चैनल पर ज्वाइन करिए, हम आपको वहाँ पे पीडीएफ इसका प्रोवाइड कर देंगे। तीन नंबर क्वेश्चन में क्या दिया है, किसी भिन्न के अंश, ठीक है, अंश और हर के साथ दो जोड़ने पर, ठीक है, दो जोड़ने पर इसका मान सात बटा नौ हो जाता है। भिन्न के अंश और हर से तीन घटाने पर इसका मान एक बटा दो हो जाएगा। अंश बटा हर इज इक्वल टू क्या बोल रहा है, दो जोड़ने पर, तो मान लेते हैं, चलिए माना, इंग्लिश में लिख लेते हैं, पहले इंग्लिश का पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। बोला है कि when two is added to the nominator, numerator, numerator and denominator of a fraction, its value will be seven by nine, and when three is subtracted from both the numerator and denominator, uh, its value is one by two. तो यानी कि हमें यहाँ क्या मानना है, let the, uh, let the, let the numerator, numerator be x and the denominator, denominator be y। ठीक है, तब क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए, according to the condition, according to the condition क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम या फिर अकॉर्डिंग टू द कंडीशन क्या हो जाएगा, बोल रहा है ऊपर वाले में एक्स, मतलब न्यूमरेटर में भी दो जोड़ने पर और डिनोमिनेटर में भी दो जोड़ने पर, तो यहाँ पर हमारा न्यूमरेटर कौन सा है, यानी कि अंश कौन सा है, यहाँ पे हिंदी वाले लिख लीजिएगा, माना अंश बराबर एक्स तथा हर बराबर वाई है। तो यहाँ पे आप क्या लिखिएगा, x plus two by y plus two is equal to कितना दिया है, एक्स प्लस टू तथा वाई प्लस टू बराबर seven by nine, seven by nine. तथा दूसरा नंबर क्या दिया है इक्वेशन, भिन्न के अंश और हर से तीन घटाने पर, यानी कि x minus three by y minus three is equal to one by two, यही आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया, चलिए चार नंबर में देखते हैं।
चार नंबर क्वेश्चन में दिया है दो अंकों की संख्या के दहाई का अंक इकाई स्थान के अंक का दो गुना है। ठीक है, बोल रहा है दो अंकों की संख्या के दहाई का अंक इकाई स्थान के अंक का दो गुना है। अंक द्रव्य का स्थान बदलने पर दोनों का मतलब यानी कि मान लीजिए कि टू बारह है तो दो एक इक्कीस हो जाएगा। बदलने पर बनी संख्या मूल संख्या से सत्ताईस कम हो गई, यानी कि ये जो निकलेगा ना वो हमारा, तो ये जो है तो क्या बोल रहा है बारह का क्या बोला है मूल संख्या से सत्ताईस कम है, यानी कि मूल संख्या ये हो गया इससे सत्ताईस कम है। तो ये बारह तो नहीं है, हमने बारह एग्जाम्पल में लिया है तो आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे लिखा था। तो यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम क्या करते हैं, माना दो अंकों की संख्या में इकाई का स्थान मान लेते हैं और दहाई का भी स्थान मान लेंगे, इकाई दहाई हमने पढ़ा है ना। तो यहाँ पे तो क्या लिखेंगे, देखिए लिखेंगे let let the digit in the unit place be x and the digit in the uh, tens place be y. Then हमारा संख्या क्या हो जाएगा, then the number, the number is क्या हो जाएगा, मान लीजिए कि हमारा क्या है ये x यूनिट प्लेस है यानी कि x, और ये क्या है हमारा y जो है वो टेंस प्लेस है, तो यहाँ पर टेन हो गया, तो ten into y plus x, तो ये हमारा क्या हो जाएगा ten into y plus x. अब हिंदी वाले लिख लीजिएगा कि माना इकाई स्थान की संख्या x है तथा दहाई स्थान की संख्या जो है वो y है, तो नंबर बराबर टेन वाई प्लस एक्स होगा। अब क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू द कंडीशन और प्रॉब्लम जो भी लिखना है लिख सकते हैं। क्या हो जाएगा, देखिए क्या बोला है क्वेश्चन में कि इंग्लिश वाला भी पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। इंग्लिश में लिखा है the tens place digit is twice of the unit place. तो क्या बोला है पहला नंबर कि जो टेंस प्लेस का डिजिट है वो दो गुना है किसका, यूनिट प्लेस का। यही बोला है ना, the tens place digit is twice of the unit place. जो टेंस टेस जो टेंस वाला डिजिट पे है वो दो गुना है इसका, यानी कि एक्स जो है वो मतलब दो गुना वाई का है, तो यहाँ पे दो गुना वाई हो गया एक्स के बराबर। अब दूसरा कंडीशन क्या दिया हुआ है देखिए, अब बोल रहा है कि दोनों का स्थान परिवर्तन करके घटाने पर डिफरेंस ऑफ कितना आया है, the result number will be सत्ताईस less than the original number. Original number से सत्ताईस घटाने पर हमें सत्ताईस आया है, ठीक है। तो if the digit interchange their places, interchange यानी कि ये हमारा पहला इक्वेशन था, तो दूसरा ये हमारा मेन है, इसमें से क्या बोल रहा है इंटरचेंज अगर करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन एक्स प्लस वाई हो जाएगा, टेन एक्स प्लस वाई हो जाएगा। तो बोल रहा है कि जो इसका मूल संख्या से सत्ताईस कम हो जाएगा, तो स्थान अगर हमने बदल दिया है तो हम क्या बोल रहे हैं सत्ताईस कम हो जाएगा इस मूल संख्या से, तो हम क्या करेंगे इसको टेन वाई प्लस एक्स से माइनस करेंगे तो जो हमारा आएगा वो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। क्लियर है? तो ये हमारा यही आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया देख, निम्न कथनों को दो चल राशि युक्त एक घातीय समीकरण के रूप में बदलें और समीकरणों का लेख चित्र अंकित करें। ठीक है, चार नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, मैंने पढ़ा भी क्वेश्चन, चार नंबर लिख लेते हैं। इसमें क्या बोल रहा है कि हमें जो क्वेश्चन दिया गया है नीचे उसका हमें सबसे पहले इक्वेशन बनाना है, उसके बाद उसे हमें Graph पेपर पे शो करना है। तो अब ये करना है, चलिए तो चलते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन में क्या दिया है, वर्तमान में सुजाता के पिता की आयु सुजाता की आयु से छब्बीस वर्ष अधिक है। मान ले कि सु, आ, सुजाता के पिता की वर्तमान आयु क्या हो जाएगा, हम मान लेते हैं चलिए कि सुजाता के पापा का आयु कितना हो गया, एक्स वर्ष हो गया, तो सुजाता की वाई आयु कितने हो गए, वाई वर्ष मान लेते हैं। तब दिया गया समीकरण क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वाई हो जाएगा, क्योंकि पापा की आयु हमने एक्स मानी है तो पापा बड़े हैं तो दोनों का डिफरेंस ही है ना छब्बीस। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, चलिए क्या लिखेंगे, चलिए सबसे पहले let let Sujata's Sujata's father's father's age is x and Sujata's age is y। Hindi में लिख लीजिएगा कि माना सुजाता के पिता का उम्र एक्स है तथा सुजाता का उम्र वाई है, वाई ईयर भी लिख सकते हैं, एक्स ईयर तथा वाई ईयर है। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन में क्या दिया था, क्वेश्चन में दिया है कि जो at present the age of Sujata's father is more than the age of Sujata's by twenty six year, यानी कि जो पापा का एज है उससे अगर हम इसको माइनस करते हैं, एक्स माइनस वाई करेंगे तो हमारा कितना आ रहा है, छब्बीस आ रहा है, यानी कि जो पिता है इसके अभी छब्बीस वर्ष अधिक है। तो यहाँ से क्या करेंगे, इसको इधर को लेके जाएंगे, वो एक्स का बराबर क्या निकाल लेते हैं यहाँ पे, twenty six minus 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 plus हो जाएगा, माइनस इधर प्लस हो जाएगा वाई। अब हम क्या करते हैं, इसको Graph पेपर पे शो करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक्स और वाई का एक मान निकालना होगा। हम क्या करेंगे, देखिए तीन मान निकालते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक्स और ये वाई लिख लेते हैं। तो अगर हम एक्स का मान, एक्स नहीं वाई का मान अगर हम एक भरते हैं तो यहाँ पे सत्ताईस हो जाएगा, तो एक नहीं भरेंगे। यहाँ पे हम क्या करते हैं, वाई का मान माइनस टेन भर देते हैं। चलिए माइनस अगर टेन भरते हैं तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, तो ये एक्स इजकल टू टेन आ जाएगा। दूसरा क्या मान भर लेते हैं, चलिए माइनस इलेवन भर लेते हैं। माइनस इलेवन भरेंगे तो इसका मान कितना आ जाएगा, twenty, twenty five. Minus eleven भरेंगे तो पंद्रह आएगा, सॉरी पंद्रह। अब उसी तरह से हम यहाँ पे चलिए माइनस बारह भी भर लेते हैं। इसलिए हम इतना बड़ा अमाउंट भर रहे हैं क्योंकि आ, हम जब Graph पेपर पे ड्रॉ करेंगे तो ये जो रेखा है थोड़ा हमारा आसपास मिलेगा तो थोड़ा हमारे लिए आसानी होगा। नहीं तो अगर जितना बड़ा हम यहाँ पे लिखेंगे उतना ही ज़्यादा अगर हम इसको प्लस में करते हैं तो ये और मान बढ़ जाएगा। इसलिए हम इसको माइनस में लिख रहे हैं कि ये थोड़ा सा मान घटा रहा है, Graph वही ड्रॉ होना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए माइनस ट्वेल्व हो गया, तो माइनस ट्वेल्व अगर हम लिखते हैं तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, चौदह, ठीक है। अब हम इसको Graph पेपर पे ड्रॉ करते हैं, तो Graph पेपर पे ड्रॉ करके देख लेते हैं। चलिए तो Graph पेपर ले लेते हैं, चलिए Graph पेपर में चलते हैं। तो आप हमने जो बनाया था एक्स और वाई का मान, इसको आप अपने सामने रख लीजिएगा। तो चलिए हमने यहाँ पे ऐसे नोट कर लिया है देखने के लिए। चलिए तो हम यहाँ पे वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस को ड्रॉ कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले वाई और एक्स एक्सिस को ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे ये देखिए हमने वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लिया। मैं फिर से आप लोग को बता रहा हूँ, इसका जो लाइन है Graph का कभी भी मिस मत करिएगा। अगर मिस कर देंगे तो आपका पॉइंटिंग जो है ना वो मिस हो जाएगा। अगर पॉइंटिंग मिस होगा तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने अभी इसको भी ड्रॉ कर लिया, ओके। ये हमारा क्या वाई एक्सिस और ये हो गया हमारा वाई डैश एक्सिस। अब उसके बाद देखिए ये हमारा एक्स एक्सिस हो जाएगा और ये हमारा एक्स डैश होगा। इसका मतलब ये है कि इधर भी जो भी मान आएगा हमारा वो माइनस में आएगा और यहाँ पे y का पॉजिटिव आएगा, यहाँ पे y का नेगेटिव, यहाँ पे x का पॉजिटिव, यहाँ y का नेगेटिव, यहाँ पे y और x दोनों का पॉजिटिव में आएगा। तो यहाँ पे हमने देखिए क्या निकाला था मान, पहला x इक्वल टू सिक्सटीन है, सिक्सटीन और सिक्सटीन कॉमा माइनस टेन है, सिक्सटीन कॉमा माइनस टेन यानी कि माइनस सिक्सटीन यानी कि प्लस में है, तो हमारा यहाँ पे दस हो गया।
ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सिक्सटीन कॉमा कितना है, माइनस टेन, टेन का हमारा ऑलरेडी दाग दिया हुआ है, तो ये हमारा ये टेन का हो गया। तो ये क्या कर लें इसको, सिक्सटीन कॉमा माइनस टेन, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया है, आ, हमने निकाला था जो, वो नेक्स्ट वाला है आपका fifteen comma minus eleven. Fifteen यानी कि हमारा ये सिक्सटीन था तो ये हमारा फिफ्टीन हो गया, माइनस इलेवन यानी कि इसके बाद का पॉइंट ये पॉइंट, ठीक है, ये पॉइंट। तो यहाँ पे हमने फिफ्टीन हो गया, ये कितना लिखे यहाँ पे, फिफ्टीन कॉमा माइनस इलेवन, ओके। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या था हमारा, फोर्टीन कॉमा माइनस ट्वेल्व, तो हमारा फोर्टीन यानी कि इसके पहले वाला ये पॉइंट हो जाएगा। तो ये हमारा देखिए ये, ये सिक्सटीन था, फिफ्टीन, ये फोर्टीन है, फोर्टीन कॉमा माइनस ट्वेल्व, तो ये माइनस ट्वेल्व में हो गया हमारा नीचे की तरफ। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम, आ, क्या लिखेंगे, फोर्टीन कॉमा माइनस ट्वेल्व। अब क्या करेंगे, इसको हमको मिला देना है, मिला देंगे जो भी हमारे बिंदु है बिंदु को हम मिलाएंगे। तो बिंदु को कभी भी मिलाइएगा तो आपका जो Graph, Graph का क्यूब है वो हमेशा काटना चाहिए, तब जाके वो आपका Graph सही होता है। ये हमारा जो है बन गया, ये लाइन कितना भी लंबा हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर हो गया, ये हमारा Graph रेडी है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट करिए या फिर हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए, हम क्योंकि हम Telegram पे ही प्रोवाइड करते हैं पीडीएफ अपना। और आज के लिए बस इतना ही रहने देंगे, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके बाद का बताऊंगा। 4.1 तक का आज क्लियर हो गया है हमारा, ये 4.1 का है, तो 4.2 से मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को ना भूलें, और अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें जिनसे उनको भी थोड़ा सा हेल्प मिल पाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।